हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पटवारी के पदों पर आ चुकी साल 2024 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप सभी को इस बार पटवारी के 3000 पदों पर बम्पर भर्तियों के नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे, जिनके लिए शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुके हैं या फिर यूँ कहें कि न्यूज़पेपर के माध्यम से अपडेट आ चुकी है। कंप्लीट जानकारी आपको देंगे। अगर आप लोग पटवारी भर्तियों का इंतजार कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। इस वीडियो को आखिरी तक देखें ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ सके। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। अठारह से चालीस साल का कोई भी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन करेगा। मेल एंड फीमेल दोनों कैटेगरी के उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आइए चलते हैं आज के अपने मेन टॉपिक और ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों, अभी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा RSMSSB की तरफ से recruitment, patwari recruitment W W W dot Nokari Khabar dot com पे जाएंगे, आपको जानकारी मिल जाएगी। इसी महीने आपके आवेदन शुरू होंगे। अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन, इसीलिए डेट की क्लेरिफिकेशन नहीं है। जनवरी मंथ में आवेदन स्टार्ट होंगे जो कि फरवरी मंथ तक चलने वाले हैं। अप्लीकेशन फ़ीस की यहीं पे हम बात करें, अभी कोई अपडेट नहीं है क्योंकि अभी न्यूज़पेपर के माध्यम से अपडेट आई हुई है। अठारह साल से लेकर चालीस साल का कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएगा। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बता दिया गया, तीन हज़ार पदों पर पटवारी के पदों पर ये भर्तियाँ होने वाली हैं। Ten twelfth graduate pass out है तो आप लोग इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। कौन कौन आवेदन करेगा तो ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिलेगी। मेल एंड फीमेल दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। टुडे टॉप जॉब लिस्ट, आज की नई सरकारी नौकरियों के बारे में जानकारी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा पटवारी के पदों पर सिलेक्शन के बाद आपको अच्छी खासी सैलरी मिल जाएगी, पच्चीस हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार रुपये पर मंथ तक का। इसके बाद सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो ऑनलाइन एग्जाम और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे आप सभी का चयन होने वाला है। उसके बाद कैसे आप लोग इसके लिए आवेदन करेंगे इसको देखिएगा। अभी हम न्यूज़पेपर की कटिंग के बारे में बात करते हैं। तो ये कटिंग ओपन हो चुकी है, देख सकते हैं। राजस्व मंडल ने पटवारी के तीन हज़ार नए पदों पर भर्ती की मांगी अनुमति, यानी कि तीन हज़ार पदों पर यहाँ पे भर्तियाँ करवाई जानी हैं। राजस्व मंडल ने पटवारियों के रिक्त पदों के आधार पर प्रदेश भर के लिए तीन हज़ार नए पटवारियों की आवश्यकता जताते हुए राज्य सरकार से नई भर्ती प्रक्रिया अपनाने की मांग की है। मंडल प्रशासन ने राजस्व विभाग को जिलेवार पटवारियों के रिक्त पदों का उल्लेख करते हुए यहाँ पे भेजकर नई भर्ती की स्वीकृति मांगी है। मंडल के अनुसार राज्य भर में तेरह हज़ार आठ सौ पटवार मंडल हैं, इनमें से करीब तीन हज़ार पद रिक्त चल रहे हैं, यानी कि खाली हैं। उसके बाद इन पदों की पूर्ति के लिए नई भर्ती प्रक्रिया अपनाना आवश्यक है। उल्लेखनीय है कि राज्य सरकार द्वारा वर्ष दो हज़ार इक्कीस में 4000 पटवारी पदों की विज्ञप्ति जारी कर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा परीक्षा आयोजित कराई गई थी। इस बार राज्य सरकार की नई भर्ती की हरी झंडी मिलने के बाद चयन बोर्ड द्वारा ही विज्ञप्ति जारी कर आवेदन मांगे जा सकेंगे। लोकसभा इलेक्शन आ रहा है, इसलिए सभी सरकारें चाहेंगी कि उनका उनकी तरफ से उनकी पार्टी को ही मत मिले। उसके लिए वो जो है तो भर्तियों पर भर्तियां निकालती जा रही हैं। पटवारी भर्ती भी आपको जल्दी देखने को मिलेंगी। इसके लिए आवेदन करने के लिए आप बिल्कुल रेडी रहिए। अधिक जानकारी के लिए Nokari Khabar डॉट कॉम पर जाके आप लोग Notification को देख सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।